Hello everyone, very good morning to all of you. दिन की शुरुआत करेंगे 2 नवंबर 2023 के CurrentAffairs के साथ। CurrentAffairs की पीडीएफ Static GK के साथ आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में मैंने 500 best MCQs previous year question के छांट के अपलोड कराए हुए हैं। आप उन सभी क्वेश्चंस को एक बार जरूर देखें, उसका प्रिंट आउट निकाल लें आराम से और उसे पढ़ने की कोशिश करें। आंसर की के साथ ये सारे क्वेश्चन हैं। History, polity, geography, science, economics सबके मिसलेनियस क्वेश्चन हैं। पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे साहित्य से एक क्वेश्चन ये पूछा था कि नहुस और पंचवटी ये दो पुस्तक कौन से लेखक की हैं? तो इन दोनों पुस्तकों को लिखा गया है मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। मैथिली शरण गुप्त भारत के हिंदी में सबसे महान कवियों में से एक थे। इसके अलावा ये आजाद भारत में जब भारत को स्वतंत्रता मिल गई है तो उसके बाद उन्नीस सौ बावन से लेकर चौसठ तक ये राज्यसभा के मेंबर भी रह चुके हैं। इतना ही नहीं, इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। इनको भारत भर में दद्दा के नाम से भी जाना जाता था। अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs। अभी हाल ही में विश्व का पहला artificial intelligence safety institute announce किया गया है कि यह कौन से देश में स्थापित किया जाएगा। तो यह ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक के द्वारा अनाउंस किया गया है कि बहुत ही जल्द ब्रिटेन के अंदर स्थापना करी जाएगी दुनिया के पहले एआई सेफ्टी इंस्टीट्यूट की। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूँ कि पूरे विश्व में पहली एआई यूनिवर्सिटी कहां पर स्थापित करी गई थी, तो यह दो साल पहले यूनाइटेड अरब अमीरात में स्थापित करी गई थी। यहां पर यूनिवर्सिटी की बात नहीं हो रही है, सेफ्टी इंस्टीट्यूट की बात हो रही है। मतलब इस इंस्टीट्यूट के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके केवल ऐसे इक्विपमेंट्स बनाए जाएंगे जो कि लोगों को बचाने का काम करें, फिर चाहे वो किसी भी पर्सपेक्टिव से हो, ये चीज आपको ध्यान रखना है। और ब्रिटेन में इसको संबोधित किया गया कहां से, तो ऋषि सुनक ने ब्रिटेन के अंदर बकिंघम में एक पार्क पड़ता है, इसको बोलते हैं बेलेचले पार्क। क्या बोलते हैं? बेलेचले पार्क। वहीं से इसका अनाउंसमेंट किया है और होप है कि अगले तीन साल में बनके तैयार हो जाएगी। अभी हाल ही में कौन सी कंपनी है जिसने टाटा प्ले फाइबर से wifi six ready broadband gear deal ले ली है? मतलब कहने का टाटा प्ले फाइबर ने वाईफाई सिक्स रेडी जो ब्रॉडबैंड गियर की डील है ये इस कंपनी को दे दी है। अब भारत में वाईफाई सिक्स रेडी के जो गियर बॉक्स होंगे उनको ये कंपनी प्रोवाइड करने का काम करेगी भारत के अंदर। ये कंपनी है नोकिया। और नोकिया कहाँ की कंपनी है आपको बता दूं, ये फिनलैंड की कंपनी है। और बहुत सारे लोग इसको भारतीय कंपनी समझते हैं इसकी मजबूती की वजह से या इस तरीके की वजह से। आपको बता दूं ये फिनलैंड की कंपनी है और बहुत पुरानी कंपनी है। अठारह सौ पैंसठ में इसकी स्थापना करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है एस्पो और इसके प्रेसिडेंट हैं पैका लैंडमार्क। क्या नाम है? पैका लैंडमार्क।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मशरूम की एक नई प्रजाति पाई गई है। ये प्रजाति कहाँ पर पाई गई है भारत में, और इस प्रजाति का नाम पता है क्या है? इसका नाम रखा गया है कैंडोलेम माइक्स एल्बो कॉमसस। तो ये जो नई प्रजाति पाई गई है ये पश्चिमी घाट में पाई गई है। पश्चिमी घाट आपको पता है ना, दक्षिण भारत में ये वाला हिस्सा, ऊपर जहां से महाराष्ट्र खत्म होता है, गोवा शुरू होता है, तो इधर प्रॉपर कर्नाटका से होते हुए नीचे केरल तक फैला है ये पश्चिमी घाट। इसी को सह्याद्री की पहाड़ियों के नाम से भी जाना जाता है। यहीं पर यह मशरूम की नई प्रजाति अभी हाल ही में पाई गई है और ये केरल के अंदर Jawaharlal Nehru tropical botanical garden and research institute के अंदर प्राप्त करी गई है प्रजाति। इसकी खास बात यह है कि इसकी डंडी काफी लंबी है और ऊपर शहद के कलर का कैप इस पे है। साथ में ये जो कैप है इस पर जैसे कि फाइब्रस रूट होती है ना, मतलब रेशे होते हैं, जैसे आपने केले में देखे होंगे रेशे, संतरे में देखे होंगे, उसी तरीके से देख रहे हो व्हाइट कलर के यहाँ पर रेशे हैं। तो ये इसकी खास बात है। बाकी ये जो मशरूम है ये बहुत ही छोटे आकार का है, इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा होगा। ये 58 एम एम का मशरूम है, 58 एम एम। ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने अनाउंस किया है कि ये Raja ji tiger reserve conservation foundation की स्थापना करेंगे? तो ये नई फाउंडेशन की स्थापना यहाँ पर उत्तराखंड सरकार के द्वारा करी जाएगी। उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी है मुख्यमंत्री और इसका मेन पर्पस ये होगा कि उत्तराखंड के अंदर पहले से अभी में थोड़ी तो गिरावट आई है इको टूरिज्म में, और उसका कारण ये भी है कि हम कहीं ना कहीं पूरे भारत भर में ऐसे जो कंजर्वेशन है उनको बचाने में असफल रहे हैं। तो अब ये नई एक पहल होगी उत्तराखंड के अंदर, जहां पर ecological, economic, social and culture development, इन सब को ध्यान में रखते हुए जो ये कंजर्वेशन फाउंडे-, फाउंडेशन है, ये इस तरीके की जितने भी वन हैं, जंगल हैं, उन्हें प्रोटेक्ट करने का काम करेंगे। मतलब लोगों का जो इंटरफेरेंस है वो बिल्कुल कम कर दिया जाएगा। और खास बात यह होगी कि इस बार जो वहां के स्थानीय लोग हैं उनको भी जिम्मेदारी दी जाएगी इनको बचाने के लिए। स्थानीय लोग जो उत्तराखंड के हैं वो वहां पे बेसिकली इन वनों का महत्व समझते हैं, लेकिन बाहर से आए हुए वो लोग जो कि केवल घूमने आए हैं वो सिर्फ यहाँ पर कचरा और गंदगी फैलाते हैं ज्यादा से ज्यादा लोग। मैं मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, ये हर एक राज्य का डेटा है। तो स्थानीय लोगों को इस बार जिम्मेदारी दी जाएगी कि वो जागरूक रहें और जो पर्यटन आए उनको ऐसा बिल्कुल भी ना करने दें। और पहली बात तो ये कि कई सारा वनीय एरिया ऐसा है यहाँ पर जिसको अब पूरे तरीके से प्रोटेक्टेड कर दिया जाएगा, मतलब no interference of human being. और उत्तराखंड में गवर्नर इस टाइम पे कौन है? ये है गुरमीत सिंह, गुरमीत सिंह।
अभी हाल ही में भारत सरकार के द्वारा ये कितने ऐसे सेना या पुलिस के स्पेशल ऑपरेशंस हैं जिनको स्पेशल ऑपरेशन मेडल 2023 से सम्मानित किया गया है? यह मेडल हर साल 31 अक्टूबर को दिए जाते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन, ठीक है। और ये उन ऑपरेशंस को दिए जाते हैं जो कि स्पेशली आतंकवाद के खिलाफ चलाए गए हैं या नारकोटिक्स को खत्म करने के लिए चलाए गए हैं, smuggling, rescue operations, arms control या फिर बॉर्डर एक्शन को लेकर चलाए गए हैं। अल्टीमेटली देश के हित के लिए हमारी सेना या पुलिस ने जो भी ऑपरेशन चलाए हैं उनमें से तीन ऑपरेशंस को सिलेक्ट किया जाता है, लेकिन स्पेशल केसेस में पाँच ऑपरेशंस को भी सिलेक्ट किया जा सकता है, मतलब दो बढ़ाकर भी किए जा सकते हैं। तो इस बार टोटल चार ऑपरेशंस को स्पेशल ऑपरेशन मेडल से सम्मानित किया गया है। यह मेडल हमेशा होम अफेयर्स मिनिस्टर के ही द्वारा दिया जाता है, तो इस बार इसको अमित शाह ने दिया है। पहली बार इन अवार्ड्स की शुरुआत भारत सरकार ने 2018 में करी थी। अभी हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलियांस असेंबली का छठवां संस्करण कौन से शहर में आयोजित किया गया? तो इस बार इसका छठवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित किया गया, राजधानी में। इस संस्करण की शुरुआत 30 अक्टूबर को हुई थी और यह 2 नवंबर तक चला, मतलब यह आज तक चलेगा, आज इसका समापन होगा। इंटरनेशनल सोलर अलियांस असेंबली के इस इवेंट में दुनिया भर के 116 देशों ने हिस्सा लिया। 116 देशों से आए डेलीगेट्स और वहां के मिनिस्टर्स सब यहाँ पर भागीदार रहे। आईएसए, जिसको इंटरनेशनल सोलर अलियांस बोलते हैं, इसकी स्थापना साल 2015 में भारत सरकार के द्वारा करी गई थी और एक तरीके से देखा जाए तो इनके फाउंडर्स में पीएम नरेंद्र मोदी का नाम आता है, ठीक है, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने ही इसकी स्थापना करी थी और इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम। अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलियांस का मेन उद्देश्य यह है कि दुनिया भर में जो रिन्यूएबल एनर्जीज के सोर्सेज हैं उनको ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जाए, ठीक है। और यहाँ पर तीन डेमोन्स्ट्रेशन भी लॉन्च किए गए हैं। ये जो प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए ये मलावी, फिजी और सेशल्स इन देशों में भी लॉन्च किए गए, जिनको लेकर यहाँ पर बात हुई है। आने वाले समय में भारत पूरे वर्ल्ड में सोलर एनर्जीज को लेकर ग्लोबल लीडर बन के उभर रहा है। मैं आपको बता दूं, इस टाइम पर भारत तीसरे नंबर पे है सोलर एनर्जीज को लेकर। दुनिया में नंबर वन पे अमेरिका है इस टाइम पे, नंबर दो पे चाइना है और तीसरे नंबर पे भारत है। आंध्र प्रदेश ने अभी कौन सा स्थापना दिवस अपना मनाया है? तो आंध्र प्रदेश की स्थापना 1956 स्टेट एक्ट के तहत करी गई थी। आंध्र प्रदेश भारत का पहला ऐसा राज्य है जिसकी स्थापना भाषाई आधार पर करी गई थी, मतलब लिंग्विस्टिक बेसिस राज्य है। और 1 नवंबर 1956 को इसकी स्थापना करी गई थी। तो हर वर्ष 1 नवंबर को ही आंध्र प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है।
वर्ल्ड वीगन डे, जिसको बोलते हैं विश्व शुद्ध शाकाहारी दिवस, ये कौन से दिन मनाया जाता है? ये भी एक नवंबर को ही मनाया जाता है। और इस बार की जो वीगन डे है इसकी थीम काफ़ी सिंपल है, ये आपसे पूछी जा सकती है, celebrating for a good cause. क्या है? Celebrating for a good cause. और इसका मेन उद्देश्य ये है कि दुनिया भर में लोगों को अवेयर करना कि शुद्ध और शाकाहारी होने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसका हेल्थ पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है। और ज़्यादातर स्टडीज़ में पाया गया है जो वीगन लोग हैं ये एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड जैसे 35, 40 या 50 के बाद ये ज़्यादा हेल्दी होते हैं इन कंपैरिजन टू जो डेयरी प्रोडक्ट कंज्यूम कर रहे हैं जो, या फिर जो मांसाहार कर रहे हैं, उनसे कहीं ज़्यादा ये फिट रहते हैं और इनका जो लाइफ स्पैन है ये भी बढ़ा हुआ देखने को मिला है। पहली बार वर्ल्ड वीगन डे एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मनाया गया था, तब से हर वर्ष मनाया जाता है। यूनेस्को के द्वारा भारत का एक कौन सा शहर है जिसे सिटी ऑफ म्यूजिक का टाइटल अभी दिया गया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, जरूर पूछा जाएगा आने वाले किसी भी एग्जाम में, तो आप देखिएगा। तो सिटी ऑफ म्यूजिक से ग्वालियर को सम्मानित किया गया है और इसका कारण यह है कि ग्वालियर में एक से बढ़कर एक संगीतज्ञ हुए हुए हैं और जिनमें से भारत के इतिहास में सबसे बड़े संगीतज्ञ जिनका नाम है तानसेन। तानसेन का नाम हर एक व्यक्ति ने सुना होगा। तानसेन का जन्म ही ग्वालियर में हुआ था और इनके द्वारा दीप मल्हार और राग मल्हार गाए जाते थे और हर वर्ष मध्य प्रदेश सरकार इनके नाम से तानसेन सम्मान का भी आयोजन करती है। और इसके अलावा यूनेस्को के द्वारा कोझिकोडे को सिटी ऑफ लिटरेचर का टाइटल दिया गया है। तो अब से ध्यान रखिएगा, भारत के दो शहर कोझिकोडे जिसको सिटी ऑफ लिटरेचर और ग्वालियर जिसे सिटी ऑफ म्यूजिक का खिताब दिया गया है। यूनेस्को की स्थापना 1945 में करी गई थी, हेडक्वार्टर है इसका पेरिस और इसके प्रेसिडेंट हैं एंड्रू अजूले। कौन है? एंड्रू अजूले। और पूरे दुनिया भर में यूनेस्को के द्वारा 55 शहरों को लिस्ट किया गया है इसी तरीके से, जिनमें से दो शहर भारतीय हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को मत भूलिएगा। अभी हाल ही में किसके द्वारा मेरी माटी मेरा देश जो कार्यक्रम है इसमें पार्टिसिपेट किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया और पीएम नरेंद्र मोदी ने स्पेशली यहाँ पर एक प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया है और ये है अमृत वाटिका। क्या है? अमृत वाटिका। और साथ में अमृत महोत्सव का भी शुभारंभ यहाँ पर किया गया। अमृत वाटिका आपको पता है क्या है? देखिए, जो कर्तव्य पथ है ना, जिसे पहले राजपथ के नाम से जाना जाता था, ये इंडिया गेट है और इंडिया गेट के सामने प्रेसिडेंट हाउस है और इसके बीच का जो ये रास्ता है इसको पहले कर्तव्य पथ बोला जाता था, सॉरी राजपथ बोला जाता था। अभी पिछले वर्ष ही इसका नाम बदल के कर्तव्य पथ कर दिया गया है। तो कर्तव्य पथ के बराबर में ये जो गार्डन्स है ना, यहीं पर नए तरीके से निर्माण किया जाएगा बगीचों का और उसी का नाम होगा अमृत वाटिका। अब इसकी खास बात यह है कि इस बगीचे में भारत के एक एक राज्य से, हर एक राज्य और यूटी से स्पेशली मिट्टियाँ लाकर यहाँ पर लगाई जाएँगी और उनके ऊपर पौधारोपण किया जाएगा। तो अमृत वाटिका एक तरीके से भारत का एक ऐसा हेरिटेज पहली बार बनेगा जिसमें भारत के कोने कोने का योगदान होगा। ये होगी इसकी खास बात। और अभी हाल ही में आज़ादी का अमृत महोत्सव जो हम लोग मना रहे थे, उसमें ऐसे राज्य जिन्होंने सबसे बेहतर काम किया है तो उनको भी सम्मानित किया गया। तो नंबर वन पे इस बार जम्मू कश्मीर रहा और दूसरे नंबर पे इस बार गुजरात रहा है और तीसरे नंबर पे हरियाणा और राजस्थान ज्वाइंटली रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना दोनों के द्वारा मिलकर भारत की मदद से बांग्लादेश के अंदर कितने डेवलपमेंट वर्क प्रोजेक्ट अभी इनॉग्रेट किए गए हैं? तो टोटल तीन प्रोजेक्ट इनॉग्रेट किए गए हैं। ये कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं समझिएगा। पहली चीज तो एक क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक है जिसका नाम है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, अखौरा टू अगरतला। ठीक है, अगरतला भारत और अखौरा बांग्लादेश। तो अखौरा से अगरतला तक एक रेल कनेक्ट करेगी, तो ये पहला प्रोजेक्ट है। दूसरा प्रोजेक्ट जो इसमें है वो एक जगह है जिसका नाम है खुलना, खुलना और दूसरा है जिसका नाम है मोंगला। तो खुलना से लेकर मोंगला तक का पोर्ट रेल लाइन एक चलाई जा रही है। ठीक है, तो यहाँ का जो पोर्ट है, इन दोनों पोर्टों से भारत और बांग्लादेश के बीच में व्यापार बहुत होता है। तो यहाँ पर पोर्टों में एक रेल लिंक दिया जाएगा जिससे कि सामान लाने और ले जाने में आसानी हो। और तीसरा जो प्रोजेक्ट है वो है Maitri super thermal power plant. और ये पावर प्लांट बहुत पहले ही स्थापित कर दिया गया है भारत की मदद से बांग्लादेश में, लेकिन इसकी तीसरी यूनिट का उद्घाटन अभी किया गया है। पहले इसकी दो यूनिट इनॉग्रेट करी जा चुकी हैं। और बांग्लादेश में राष्ट्रपति कौन है? ये है मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। और शेख हसीना की पार्टी का नाम क्या है? इनकी पार्टी का नाम है आवामी लीग। अभी भारत सरकार की तरफ से road and transport and highways मंत्रालय के द्वारा एक रिपोर्ट जारी करी गई है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि 2022 में कितने लोगों की मृत्यु रोड एक्सीडेंट्स की वजह से हुई थी। तो इस रिपोर्ट में दर्शाया गया है कि 2022 में एक लाख अड़सठ हजार लोगों की मृत्यु हो गई है रोड एक्सीडेंट्स में। और अगर घायलों की बात करें तो चार लाख तैतालीस हजार से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। ये चौंकाने वाले आंकड़े हैं। अगर डायरेक्टली देखा जाए परसेंटेज में तो 2021 से 22 की तुलना में 2022 में 11.9 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। मतलब करीब करीब ऑन एन एवरेज 12 प्रतिशत ज्यादा रोड के हादसे हुए हैं। और जिसमें से जो मृत्यु हुई है वो भी 2021 से 22 में 9.4 परसेंट तक बढ़ गई है।
तो इस वजह से भारत सरकार लगातार कैंपेन भी चला रही है कि आप अपनी सुरक्षा अपने हाथ है, इसलिए स्पीड को प्रॉपर रखें। ऐसा नहीं है कि आपने व्हीकल ले लिया है तो उसकी टॉप स्पीड टच करने की ज़रूरत है। एक जो आइडियल स्पीड है सिटी के अंदर थर्टी फोर्टी यही रखें और हाईवेज़ में हंड्रेड तक आप जा सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे हाईवेज़ हैं जिनमें अगर नॉर्म्स हैं, अगर नॉर्म्स हैं 120 तक के तो ही आप जाएँ, अदरवाइज ना जाएँ। मेरा आज का सवाल आपसे, साल 2024 में मई के महीने में जो इलेक्शन होने जा रहे हैं लोकसभा के, सबको पता है सबसे बड़े इलेक्शन भारत जैसी डेमोक्रेसी में ये होते हैं। तो इस बार इनका कौन सा संस्करण आयोजित किया जाएगा? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए इस बार लोकसभा चुनाव कौन से संस्करण के होंगे। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में आप मेरे कोर्सेज के लिए मुझे फॉलो कर सकते हैं। एसएससी का कैलेंडर आई गया है, आपने देख ही लिया, आपके पास ज़्यादा दिन बचे नहीं हैं। अगर आपने तैयारी बिल्कुल अभी से करी हुई है तो 2024 के किसी भी एग्जाम के लिए आप मेरे इस लाइव बैच को फॉलो कर सकते हैं। इस बैच में मैं history, polity, geography, science, economics सब कुछ कवर कर रहा हूँ। इसके अलावा करंट अफेयर की मैगजीन, जीएसजीके का फाउंडेशन बैच अगर आप रिकॉर्डेड में लेना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है। इसके अलावा पॉलिटी, हिस्ट्री, इन सब के अलग अलग आप रिकॉर्डेड बैच लेना चाहें तो बहुत सारे ऑप्शन एग्जाम इंजन में आपके पास अवेलेबल है। ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप डायरेक्टली ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। जब भी आप ऐप को डाउनलोड करें तो five star rating Google Play Store में देना मैं ना भूलिए। ये कहीं ना कहीं आपका प्यार दर्शाता है और हम आगे और अच्छा करने के लिए प्रेरित होते हैं। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय।